कौन कहता है कि आस्मान में सुराख नहीं होता एक पत्थर तो तबियत से उच्छा लो यारो दोस्तों ये मातर एक कहावत नहीं यदि आप में छमता है, साहस है और किसी भी परिस्थिती में पीछे नहँटने का जजबा है तो आपको आस्मान में सुराख करने से कोई नहीं रोक सकता आज के इस विडियो में हम ऐसे ही एक कहाणी को लेकर आए हैं तीन ऐसे नौजवानों की कहाणी जिन्होंने 1998 में एक बेड़ के नीचे से अपने सफर की शुरुआत की और आज उनकी कमपनी बन चुकी है देश की एक प्रमुक सौफ़ेर कमपनी यह है मार्ग ERP आज देश के 10 लाग से जादा छोटे बड़े बिजनस मार्ग सौफ़ेर पर चल रहे हैं जादा से जादा फार्मा सेक्टर्स मार्ग सौफ़ेर यूज करता है देश के हर राज में मार्ग का नेटवर्क है देश ही नहीं बलकि दुनिया के 29 देशों में भी मार्ग सौफ़ेर यूज किया जाता है कंपनी के 850 से ज़ादा सेल्स एंड सपोर्ट सेंटर है एक हजार से ज़ादा इंप्रॉइंज है हर साल मार्ग सौफ्टर के द्वारा 2000 करोड से ज़ादा के बिल और 7 लाग करोड रूपए से ज़ादा के ट्राण्यक्शन प्रोसेज्ट होते हैं निम्न मध्यम वर्गे परिवार से संबंधित तीन युवाओं ने अपने जुनून और महनत से वो सब हासिल किया जिसे पाने का सपना हर युवा देखता है मार्ग ERP के फाउंडर ठाकुर अनुप सिंग, महेंदर सिंग और सुधिर सिंग तीनों ने मिलकर देश में बिलिंग और एकाउंट्स के तरीके ही बदल दिये पही खाते पर चलने वाले देशी वेपारी को डिजिटल कर दिया अपनी महनत लगन और इमांदारी से मार्ग ERP बन दया जोटे वेपारियों की पहली पसंद